Welcome all. आज के इस लेक्चर में geography mains के इंपॉर्टेंट 6 मार्कर क्वेश्चन और उनके सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का लेक्चर आप सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इस लेक्चर में हम 6 मार्कर से रिलेटेड बारीकियों को सीखेंगे, कैसा उनका स्ट्रक्चर होना चाहिए, कैसा उनका इंट्रोडक्शन होना चाहिए, कंक्लूजन कैसे होना चाहिए, पॉइंट्स को शॉर्ट में कैसे लिखते हैं, ये सभी बातों को हम समझेंगे। ठीक है, जैसे कि अगर क्वेश्चन देखते हैं, सबसे पहले कश्मीर हिमालय, एक छोटा सा हिमालय का क्वेश्चन है जो 6 मार्कर में यहाँ पर पूछा गया है। तो ये देखेंगे कि इसके अदर नाम लिख बता सकते हैं। सबसे पहले कश्मीर हिमालय, जिसे हम पंजाब हिमालय या फिर पश्चिमी हिमालय भी कहते हैं, यह एक हिमालय का क्षैतिज विभाजन का सबसे उत्तरी पश्चिमी भाग है। ठीक है, इसमें लिख सकते हैं इसका विस्तार जो है सिंधु नदी से सतलज नदी के बीच में 560 किलोमीटर तक है। ठीक है, हिमालय श्रृंखला को ही हिमालय कश्मीर हिमालय कहा जाता है। मीन्स हिमालय श्रृंखला का ही सबसे उत्तरी पश्चिमी जो भाग है उसे कश्मीर हिमालय कहा जाता है। तो इसमें से केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट को अपन लिखेंगे कि इसके अदर नाम क्या है, क्षैतिज विभाजन है और इसका विस्तार कहाँ तक है। विस्तार में किलोमीटर अगर पता है तो बहुत अच्छा होगा। ठीक है, इसके पॉइंट्स में अपन लिख सकते हैं कि कश्मीर हिमालय में क्या क्या आता है। तो इसमें जास्कर, पीर पंजाल आदि जो श्रेणियाँ हैं वो सब, अ, पश्चिम कश्मीर हिमालय के अंतर्गत आती है। ठीक है, नंगा पर्वत इसकी सबसे ऊंची चोटी है। यहाँ से कुछ नदियों का भी उद्गम होता है इस हिमालय से, जैसे झेलम, चेनाब, रावी, व्यास जैसी कुछ नदियों का यहाँ पर, अ, ये प्रमुख, अ, सहयोगी नदियाँ हैं और इनका कश्मीर हिमालय से ही उद्गम होता है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश में स्थित डलहौजी यहाँ का एक प्रसिद्ध एक हिल स्टेशन भी है। कश्मीर, जम्मू और हिमाचल में स्थित इस पर्वत श्रृंखला के पूर्व में कुमालय, कुमाऊं हिमालय स्थित है। ठीक है, इसके अलावा इसके कंक्लूजन की अगर बात की जाए तो कंक्लूजन में आप लिख सकते हो कि ये भारत के लिए आर्थिक, पर्यटन, सामरिक और जैव विविधता के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण, अ, क्षेत्र है या महत्व रखता है भारत के लिए। तो इसका कंक्लूजन या एंडिंग इस तरह से इसकी समाप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर इस तरह के स्पेसिफिक और इम्पोर्टेंट पॉइंट होंगे तो आपको 4 और 5 नंबर मिल सकते हैं और जो कि कम शब्दों में मिल सकते हैं, ये बहुत एक विशेष बात है। ठीक है, अदर क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो ये उत्तर भारत के विशाल मैदान के बारे में ये क्वेश्चन पूछा गया था। सेकंड वाला क्वेश्चन जो है उत्तर भारत का विशाल मैदान, तो बताएंगे कि उत्तर भारत का विशाल मैदान जो है ये सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र आदि नदियों के जलोढ़ अवसाद, जलोढ़ अवसाद से निर्मित मैदान है। यहाँ पर जलोढ़ मृदा पाई जाती है और इसका विस्तार जो है 3000 किलोमीटर से 2500 से 3000 किलोमीटर के बीच में है। जबकि इसकी चौड़ाई की बात की जाए तो कहीं पर ये 300 किलोमीटर और कहीं पर 150 किलोमीटर तक ये चौड़ा है। ठीक है, हो सके तो एक छोटा सा डायग्राम आप यहाँ पर बना, बना सकते हैं। ठीक है, भारत का उत्तरी मैदान का। ठीक है, इसकी प्रमुख विशेषता तो खासकर इसका कंपोजिशन बताएंगे कि ये जो मैदान है ये भाबर, तराई, बांगर और खादर से मिलकर बना है। भाबर एक बजरी वाला या छोटे छोटे कंकड़ पत्थर से मिलकर हिमालय के गिरिपाद में पूर्व से पश्चिम तक विस्तारित मैदान है। तराई क्षेत्र भाबर क्षेत्र के दक्षिण में मिलता है। यह पहले खूब वनस्पति और पेड़ पौधे पाए जाते हैं। आजकल ये कृषि के रूप में उपयोगी मैदान है। बांगर मैदान की बात की जाए तो ये मैदानी भाग का उच्च भाग है। यहाँ पुरानी जलोढ़ मृदा पाई जाती है, जबकि नवीन जलोढ़ मृदा खादर मैदान में पाई जाती है। खादर को ही नवीन जलोढ़ मृदा कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर प्रतिवर्ष नदियों से बाढ़ नदियों से बाढ़ आती है और जिसके कारण ही नवीन उर्वर मृदा यहाँ पर निक्षेपण होता है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ लिख सकते हैं कि भारत की लगभग 40 से पचास पचास प्रतिशत आबादी इसी क्षेत्र में निवास करती है। भारत का खाद्यान्न भंडार भी यही है। भारत के कई धार्मिक पर्यटन स्थल हरिद्वार, इलाहाबाद आदि सब यहीं पर इसी मैदान के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो इस तरह के पॉइंट अपन इसमें उत्तर के विशाल मैदान में लिख सकते हैं, जिससे कि सभी आर्थिक सामाजिक तरह के बिंदु इसमें सम्मिलित हो रहे हैं और जो कि भौगोलिक विशेषता भी बता रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। एक क्वेश्चन यहाँ पर्वतीय वन के बारे में पूछा गया था, तो भारत में पर्वतीय वन उत्तर और दक्षिण दो स्थानों पर पाए जाते हैं। ठीक है, उत्तर के पर्वतीय वन और दक्षिणी पर्वतीय वन। ठीक है, उत्तरी पर्वतीय वन से यहाँ का तात्पर्य है हिमालय पर पाए जाने वन, जो कि तापमान और क्षेत्र के ऊंचाई के आधार पर वर्गीकरण करते हैं उनका। ठीक है, हिमालय के गिरिपाद पर जो पर्णपाती वन पाए जाते हैं एक से दो हज़ार मीटर की ऊंचाई पर, वो शीतोष्ण कटिबंधीय वन होते हैं, जिसके अंतर्गत हम लिख सकते हैं रोजवुड, आबनूस, महोगनी जैसे वन पाए जाते हैं। ठीक है, साथ ही यहाँ पर नीम, चंदन, जड़ी बूटियों जैसे कई और कई महत्वपूर्ण जड़ी बूटी वन भी पाए जाते हैं। फिर 2000 से ऊपर की बात करें तो 2000 से 3000 की ऊंचाई पर भी कुछ वन पाए जाते हैं, जिन्हें एल्पाइन या चारागाह वन कहते हैं। ठीक है, 3000 से 4000 की ऊंचाई पर silver, fir, juniper, pine, birch या बुर्ज आदि वन पाए जाते हैं और उससे अधिक ऊंचाई पर टुंड्रा वनस्पति पाई जाती है। ठीक है, मांस, लाइकेन आदि। तो ये हिमालय में ऊंचाई और तापमान के आधार पर वनों का वर्गीकरण है। इसके साथ ही दक्षिणी वनों की अगर बात की जाए तो ये पश्चिमी घाट के वन हैं, विंध्याचल, नीलगिरी श्रृंखलाओं पर पाए जाने वाले वन हैं। ठीक है, और यहाँ पर जो वन पाए जाते हैं ये सदाबहार प्रकार के वन होते हैं, खासकर पश्चिमी घाट, नीलगिरी और अंडमान निकोबार की बात की जाए तो। ठीक है, तो यहाँ पर वही रोजवुड, महोगनी, आबनूस जैसे वन पाए जाते हैं। तो ये पर्वतीय वन का वर्गीकरण है। इस प्रकार से स्पेसिफिक वनों अगर वर्णन करेंगे तो नंबर अच्छे मिलेंगे और आपका उत्तर दूसरों से बेहतर दिखेगा। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था, ज्वालामुखी द्वारा निर्मित आंतरिक स्थलाकृतियों आंतरिक स्थलाकृतियों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो देखते हैं ज्वालामुखी से पृथ्वी के आंतरिक भागों में किन किन स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। तो जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है बैथोलिथ। बैथोलिथ ये सबसे गहराई में पाई जाने वाली एक प्रकार की आकृति होती है, गुंबद आकार, जिसका विशाल आकार होता है। ठीक है, तो ये सबसे गहराई में आप देख सकते हैं, ये सब बैथोलिथ आकृतियाँ है, गुंबद आकार। ठीक है, तो इसकी गहराई सबसे अधिक होती है, खड़े नारे होते हैं दोनों साइड से और ऊपर एक गुंबदाकार में इसमें मैग्मा का विसर विस्तार होता है यहाँ पर। ठीक है, लेकोलिथ की अगर बात की जाए तो ये थोड़ी ऊंचाई पर होते हैं और ये भी गुंबदाकार ही होते हैं, परंतु कम ऊंचाई और इसके नारे खड़े नहीं होते हैं। ठीक है, उत्तल ढाल वाला बोल सकते हैं। लेपोलिथ की अगर बात करें तो ये एक तस्तरी नुमा आकृति होती है। ठीक है, बेथोलिथ के आसपास ही कहीं पर आकृति होगी। ठीक है, लेकोलिथ की अगर बात करें तो मोड़दार पर्वतों के अभिनतियों अपनतियों में लावा या फिर लहरदार आकृति में जमाव होता है, उसे फेकोलिथ कहते हैं। इसी प्रकार सील और डाइक भी होते हैं। शील जो है क्षैतिज रूप से और डाइक जो होते हैं लंबवत रूप से पाए जाएंगे। ठीक है, शील से ही पतली परत होती है उसे शीट कहते हैं, डाइक के छोटे रूप को स्टॉक कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह की ये आंतरिक स्थलाकृतियाँ हैं, इनका वर्णन हमें अगर इस तरीके से करेंगे शॉर्ट में तो पूरे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, भूकंप, भारत में भूकंप जोन के बारे में पूछा गया था या भूकंप के आधार भूकंप के आधार पर भारत में वर्गीकरण पूछा गया था कि भारत को कितने भूकंप क्षेत्रों में बांटा गया है। तो मूलतः भारत में जो है भूकंप चार क्षेत्र है, भूकंप जोन है, भूकंप जोन टू, थ्री, फोर और फाइव। भूकंप जोन एक जो है वो अब रिलेवेंट नहीं रहा है, यहाँ पर वो यहाँ पर या ऐसे समझ सकते हैं कि वहाँ पर भूकंप ना के बराबर आते हैं, इसलिए इसको हटा भी सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है, चाहे तो क्षेत्रों को आप देख सकते हैं, इन क्षेत्रों को ये भूकंप जोन एक में आते हैं। ठीक है, या ऐसा क्षेत्र है जहाँ पाँच या उससे भी कम तीव्रता के भूकंप के झटके बहुत कभी आते हैं। ठीक, खासकर भूकंप जोन टू इम्पॉर्टेंट है, थ्री, फोर और फाइव। ठीक है, और वर्गीकरण भी टू, थ्री, फोर, फाइव के आधार पर ही किया जाता है। जोन दो ऐसा क्षेत्र है जहाँ छः या उससे कम तीव्रता के भूकंप आते हैं और ऐसे क्षेत्र राजस्थान, मध्य प्रदेश का कुछ क्षेत्र, पश्चिमी बंगाल, हरियाणा, भूकंप की संभावना यहाँ पर रहती है। भूकंप जोन तीन में वो क्षेत्र आते हैं जहाँ सात की तीव्रता के भूकंप आते हैं या सात से कम के आते हैं। ठीक है, तो ऐसे में केरल, बिहार, महाराष्ट्र, पश्चिमी राजस्थान और कुछ ऐसे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्र आते हैं। इस जोन में भूकंप के झटके आपको सामान्यतः कभी कभार आ सकते हैं या आते हैं। ठीक है, जोन चार की अगर बात करें तो मुंबई, दिल्ली जैसे महानगर, कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पश्चिमी गुजरात, उत्तरांचल, उत्तर प्रदेश के पहाड़ी इलाके, बिहार, नेपाल सीमा के क्षेत्र इसमें शामिल है। भूकंप का खतरा यहाँ पर लगातार बना रहता है और रुक रुक कर भूकंप आते भी रहते हैं।
ठीक है, जोन पाँच की बात करें तो ये सबसे खतरनाक है। भूकंप चार में जो है, भूकंप जोन चार है, यहाँ पर आठ की तीव्रता के भूकंप आते आते आने की संभावना रहती है। जबकि जोन पाँच में क्या है, भूकंप के लिहाज से सबसे खतरनाक इलाका है और इसमें गुजरात का कच्छ इलाका, उत्तरांचल, पूर्वोत्तर राज्य शामिल होते हैं। ठीक है, तो भूकंप क्षेत्रों को इनकी तीव्रता के आधार पर इस प्रकार भारत में वर्गीकृत किया गया है। इसे हम डायग्राम के माध्यम से भी आप बना देंगे तो ये ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा। ठीक है, भारत का लगभग सिक्सटी परसेंट क्षेत्र जो है भूकंप के अंतर्गत आता है, भूकंप क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ये भी आप बता सकते हैं और शॉर्ट में भी ये आंसर आप लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो है 26 दिसंबर की जो सुनामी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि 2004 की सुनामी, तो ये भारत नहीं, भारत के आसपास लगभग 14 देशों को इसने प्रभावित किया था और लगभग 9 तीव्रता का भूकंप यहाँ पर आया था। ठीक है, हिंद महासागर, हिंद महासागर में ये भूकंप आया था 2004 को, 26 दिसंबर 2004 को 9 तीव्रता का भूकंप यहाँ पर आया था, जिसके कारण सुनामी की उत्पत्ति हुई थी। ठीक है, और इसकी जो महत्वपूर्ण क्या-क्या घटना हुई थी, क्या बचाव कार्य किए गए थे, इसके बारे में वर्णन करना होता है। तो लगभग ऐसा माना जाता है कि करीब डेढ़ सौ साल से यहाँ पर एक प्रेशर जोन क्रिएट हो रहा था और वही प्रेशर एक अपनी चरम सीमा पर पहुँचते हुए 2004 में यहाँ पर एक भूकंप आया था, जिससे सुनामी की उत्पत्ति हुई थी। इस सुनामी के कारण लगभग आसपास के चौदह देश यहाँ पर प्रभावित हुए थे, जिसमें अगर सबसे ज़्यादा की बात की जाए तो इंडोनेशिया, थाईलैंड, ठीक है, पश्चिम में मलेशिया और बांग्लादेश, भारत, श्रीलंका, मालदीव आदि देश यहाँ पर प्रभावित हुए थे, जहाँ पर भारी तबाही मची थी। क्या हुआ था भारत को अगर देखा जाए तो सोलह से सत्रह हज़ार, सोलह से बीस हज़ार तक के लोग यहाँ पर मारे गए थे, हज़ारों लाखों लोगों को विस्थापित होना पड़ा था और लापता भी यहाँ पर हज़ारों की संख्या में हो गए थे। यहाँ की अगर लहर की बात की जाए तो लगभग सौ फीट ऊंची लहरें उत्पन्न हुई थी या तीस मीटर ऊंची लहरें उत्पन्न हुई थी। ठीक, इसी, इस भारी तबाही के कारण ही छब्बीस दिसंबर को प्राकृतिक आपदा सुनामी के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, इसके साथ ही यहाँ पर अगर और बातें लिखनी हो तो भारत में एक आपदा प्रबंधन संरचना का ढांचे का भी गठन करने का प्रावधान इसके बाद ही दो हज़ार पाँच में आया था। तो इस तरह की चीज़ें लिखेंगे। साथ ही यहाँ पर कुछ जल सेना, थल सेना, वायु सेना ने भी यहाँ पर संयुक्त अभियान चलाए थे। ऑपरेशन मदद शायद चलाया था, कंफर्म नहीं है बट ऑपरेशन मदद ही चलाया था। ठीक है, तो इस तरह की बातें आप यहाँ लिखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश में कुशल सिंचाई प्रबंधन। यहाँ पर क्वेश्चन नहीं लिखा है बट आई थिंक ये क्वेश्चन यही था, मध्य प्रदेश में कुशल सिंचाई प्रणाली। तो देखेंगे मध्य प्रदेश जो क्षेत्र है वो उष्णकटिबंधीय या उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। यहाँ पर सिंचाई की बहुत अधिक आवश्यकता हमेशा बनी रहती है। ठीक, तो सिंचाई के जो साधन है उनकी अगर देखें सबसे पहले तो नलकूप और कुएं से 67 परसेंट, नहर और तालाब से 20 परसेंट यहाँ पर सिंचाई की जाती है।
ठीक है, और बाकी अदर माध्यम से की जाती है। ठीक है, तो इसके अंतर्गत लिखेंगे कुशल सिंचाई प्रणालियों की अगर बात की जाए तो कौन कौन सी है, जिसमें दो पद्धति आती है, एक सूक्ष्म सिंचाई और एक उप सिंचाई। सूक्ष्म सिंचाई के अंतर्गत जो है स्प्रिंकलर, रेनगन आदि चीज़ों का उपयोग किया जाता है, जो कि एक निश्चित समय अंतराल में कम दबाव से पानी की आपूर्ति की जाती है। ठीक है, जिससे कि न्यूनतम जल की खपत होती है। ठीक है, और उप सिंचाई विधि के अंतर्गत ड्रिप या टपकन विधि का उपयोग किया जाता है। साधारणतः ऊंचाई वाले क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाता है। तो मध्य प्रदेश में पश्चिमी मध्य प्रदेश, होशंगाबाद या नर्मदा संभाग हो गया, मध्य भारत का पठार हो गया, यहाँ पर सिंचाई की आधुनिक प्रणालियों का तेज़ी से उपयोग किया जा रहा है। साथ ही इन क्षेत्रों में जो है सिंचाई की जो क्षमता है या फिर एफिशिएंसी वो भी काफ़ी अधिक प्राप्त की जा रही है। जैसे कि इनकी जो आधुनिक सिंचाई प्रणालियाँ होती है, इनके माध्यम से सिंचाई की उपयोगिता कम पानी में अधिकतम उत्पादन सुनिश्चित होता है और जल की खपत भी कम लगती है। परंपरागत प्रणालियों की अगर बात की जाए तो मध्य प्रदेश में चेक बेसिन विधि, कुंड सिंचाई, पट्टी सिंचाई, घाटी सिंचाई विधियों का उपयोग किया जाता है, परंतु इसमें जल की मात्रा अधिक खपत होती है और उसका इफिशियंसी कम होती है, लाभ कम मिलता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पृथ्वी का उष्मा बजट। ठीक है, उष्मा बजट क्या होता है? पृथ्वी को सौर सौर ऊर्जा के रूप में जितनी उष्मा प्राप्त हो रही है उसी उष्मा को पार्थिव विकिरण के द्वारा वापस अंतरिक्ष में लौटा देना उष्मा बजट कहलाता है। इससे पृथ्वी का औसत तापमान निरंतर एक समान बना रहता है, इसी को पृथ्वी का उष्मा बजट कहते हैं। मीन्स जितनी उष्मा पृथ्वी को प्राप्त हो रही है उसी को पार्थिव विकिरण में लौटा देना और जिससे औसत तापमान एक समान बना रहे, इसी को पृथ्वी का उष्मा बजट कहते हैं। ठीक है, उष्मा बजट को अगर थोड़ा सा डिटेल में समझे कि किस तरह से कितनी यूनिट वाइज देखा जाए, कितनी यूनिट आती है और कितनी यूनिट वापस लौटाते हैं, अदर यूनिट कहाँ कहाँ पर यूज़ होती है, तो और अच्छा डिटेल में इसको पूरा आंसर हो जाएगा। और यही डिमांड भी होती है क्वेश्चन की। तो समझते ही मान लिया जाए अगर 100 यूनिट सूर्य से प्राप्त होती है पृथ्वी को, तो इसमें से 35 इकाइयाँ जो है धरातल पर पहुँचने से पहले ही परावर्तित होकर, वायुमंडल से ही परावर्तित होकर अंतरिक्ष में परावर्तित हो जाती है। अब बचे 65 इकाइयाँ, 65 में से 51 इकाइयाँ पृथ्वी द्वारा अवशोषित कर ली जाती है और 55 में से 65 में से 14 इकाइयाँ जो है वायुमंडल में ही अवशोषित हो जाती है। अब 55 जो 51 जो है पृथ्वी द्वारा पार्थिव विकिरण के रूप में वापस लौटा दी जाती है, जिसमें से 17 इकाइयाँ सीधे अंतरिक्ष में चली जाती है, जबकि 34 इकाइयाँ वायुमंडल में पहुँचती है और 14 इकाइयाँ पहले से ही जो कि वायुमंडल द्वारा अवशोषित की गई थी, ये सभी इकाइयाँ पुनः विकिरण द्वारा अंतरिक्ष में लौटा दी जाती है। इस प्रकार 100 यूनिट आई थी और 100 यूनिट पूरी चली गई।
इससे क्या होता है, पृथ्वी की जितनी ऊष्मा सूर्य से प्राप्त करती है उतनी वापस पुनः लौटा देती है। इसी को पृथ्वी का ऊष्मा बजट या ऊष्मा संतुलन कहते हैं। ठीक है, क्लियर है। हंड्रेड यूनिट आई थी, हंड्रेड यूनिट वापस चली गई, यही पृथ्वी का ऊष्मा बजट है। इससे पृथ्वी का तापमान जो औसत तापमान है एक समान बना रहता है। क्लियर है। इस डायग्राम में यही सब समझाया गया है किस तरह सौ यूनिट आई थी और सौ यूनिट वापस चली गई। ठीक है, तो ये आप समझ लीजिएगा। अपन आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आंसर जो है, क्वेश्चन जो है सारगेसो सागर के बारे में पूछा गया था। तो इसकी लोकेशन बताएंगे सबसे पहले कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में 20 से 40 उत्तरी अक्षांश तथा 35 टू 75 पश्चिमी देशांतर के मध्य चारों ओर प्रभावित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित शांत एवं जल स्थिर जल के क्षेत्र को सारगेसो सागर कहा जाता है। इट मीन्स ये एक शांत जल क्षेत्र है जो कि इन इन अक्षांश और देशांतरों के मध्य पाया जाता है। ठीक है, यह गल्फ स्ट्रीम कनारी और उत्तरी विषुवतीय धाराओं के चक्र के बीच स्थित शांत, ये भी बता देंगे कि यहाँ पर कुछ आसपास में धाराएं बहती हैं, उनके बीच स्थित एक। ठीक है, अब सारगेसो सागर की विशेषता एक्सप्लेन करेंगे। इसके तट पर मोटी समुद्री घास तैरती है जो जड़विहीन होती है। इस घास को पुर्तगाली भाषा में सारगेसम कहते हैं, जिसके नाम पर ही इसका नाम सारगेसो सागर रखा गया है। सारगेसो सागर का क्षेत्रफल जो है लगभग ग्यारह हज़ार वर्ग किलोमीटर है। सारगेसो सागर को सर्वप्रथम स्पेन के नाविकों ने देखा था। सारगेसो महासागर जो है इसे महासागरीय मरुस्थल के रूप में भी जाना जाता है। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण विशेषता है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप तैयार करके रखें। इस तरह के पॉइंट्स और एक्सप्लेनेशन किया तो आपको कंप्लीट मार्क्स इसमें मिल जाएंगे। सारगेसो सागर का डायग्राम है, आप देख सकते हैं। ठीक है, और इन्हीं इसकी विशेषता के बारे में हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। बागवानी कृषि। बागवानी कृषि से मतलब होता है फल, फूल और सब्जियों का जो एक बागवानी टाइप से कृषि की जाती है उसी को बागवानी कृषि कहते हैं। इसके अंतर्गत फल, इसके अंतर्गत जो है फल की, फूलों की, मशरूम, फ्लावर, ठीक है, रोपण फसलें, औषधि एवं सुगंधीय पौधे सम्मिलित होते हैं। ठीक है, इस कृषि के अंतर्गत जो कि कई राज्यों के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देती है। भारत की जीडीपी में इसका योगदान लगभग, कृषि जीडीपी में इसका योगदान तीस प्रतिशत है। इसके महत्व के बारे में देख लेते हैं कि इसी बागवानी कृषि के कारण ही फलों और सब्जियों का विश्व में भारत का दूसरा बड़ा उत्पादक देश है भारत। कुछ फसलें खासकर आम, केला, नारियल, काजू, पपीता, अनार आदि में शीर्ष उत्पादक देश है भारत। मसालों को सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक देश भी इसी के कारण है। अंगूर, केला, कसावा, मटर, पपीता आदि के उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है। ताज़ा फलों एवं सब्जियों के निर्यात में मूल्य के आधार पर चौदह प्रतिशत एवं प्रसंस्कृत फलों और सब्जियों में सोलह प्रतिशत वृद्धि दर इसी के कारण भारत को प्राप्त होती है। तो बागवानी कृषि के कारण भारत कृषि क्षेत्र में एक अग्रणी स्थान बनाए रखा हुआ है, इसलिए भारत का इसमें बागवानी कृषि का विशेष महत्व है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
एनाबेटिक और कैटाबेटिक पवनें, ठीक है, के बारे में क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था। तो इसी का एक और नाम है घाटी समीर और पर्वत समीर के नाम से ये क्वेश्चन पूछा भी गया है और पूछा जा भी सकता है, इसलिए आप विशेष रूप से तैयार करें। तो एक स्थानीय पवनें कहलाती है ये, ठीक है। अब देखते हैं पहले घाटी समीर किसे कहते हैं। तो घाटी समीर दिन के समय पर्वतीय प्रदेशों में क्या होता है, सूर्य की गर्मी के कारण ढाल गर्म हो जाते हैं, पर्वतीय ढाल, और जिसके कारण जो घाटी क्षेत्र में जो एक हाई प्रेशर जोन बनता है, क्योंकि पर्वतीय ढाल पर लो प्रेशर बनता है और घाटी क्षेत्र में हाई प्रेशर बनता है, तो वहाँ की ठंडी पवनें ढाल के सहारे ऊपर चढ़ने लगती है और इसी को अपन घाटी समीर कहते हैं, ठीक है, या एनाबेटिक पवन कहते हैं। अब ठीक इसके विपरीत रात्रि में क्या होता है, पर्वतीय ढाल जल्दी ठंडे हो जाते हैं एज कंपेयर टू घाटी क्षेत्र के, ठीक है। तो जल्दी ठंडे होने के कारण यहाँ पर हाई प्रेशर बनता है और नीचे लो प्रेशर होता है, जिससे ठंडी वायु नीचे उतरने लगती है, घाटी क्षेत्र में उतरने लगती है, जिसे पर्वतीय समीर या केटाबेटिक पवन कहते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थ्री मार्क्स सिक्स मार्क्स दोनों में आ सकता है या आया भी है, तो इसे विशेष रूप से अच्छे से तैयार करें, ठीक है। इसका कुछ विशेष महत्व भी समझ लेते क्या है। स्थानीय स्तर पर यह तापमान को नियंत्रित रखने में सहायक है। पर्वतीय ढालों पर बागानी कृषि में सहायक है, जैसे शिमला आदि में सेबों की कृषि में इन पवनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। पर्वत समीर उच्च पहाड़ी स्थलों पर तापमान को तीव्र रूप से ठंडा नहीं होने देती, वहीं घाटी समीर निम्न पर्वतीय क्षेत्रों में तापमान एवं वायुदाब को नियंत्रित रखती है। यह पर्वतीय क्षेत्रों में चारागाह के विकास में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो इन पवनों का पर्वतीय क्षेत्रों में विशेष महत्व होता है। तो इस तरीके से आप इसको तैयार करें, आपको अगर लॉन्ग भी लिखना हुआ तो अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं, ठीक है। ये डायग्राम है, आप इसे एक बार अच्छे से देख लें, मैंने जो एक्सप्लेन किया है वही यहाँ पर प्रोसेस हो रही है। कृषि विभाग द्वारा मध्य प्रदेश, अच्छा मध्य प्रदेश में कृषि प्रदेशों के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि मध्य प्रदेश के कृषि प्रदेशों का उल्लेख या वर्णन कीजिए। तो मध्य प्रदेश की कृषि विभाग द्वारा पांच कृषि प्रदेशों में मध्य प्रदेश का विभाजन किया गया है, ठीक है। पांच कृषि प्रदेश जैसे कि पश्चिम में काली मिट्टी का मालवा क्षेत्र, उत्तर में ज्वार क्षेत्र, मध्य गेहूं का प्रदेश, चावल गेहूं का प्रदेश और पूर्वी मध्य प्रदेश जो कि चावल प्रदेश के रूप में भी जाना जाता है। इनके खासकर जिलों के नाम लिखना है अपन को, जैसे पश्चिम में काली मिट्टी का मालवा क्षेत्र में मंदसौर, नीमच, रतलाम, खंडवा, झाबुआ, बड़वानी, हरदा, धार आदि जिले आते हैं। उत्तर में ज्वार गेहूं का प्रदेश, मुरैना, शिवपुरी, भिंड, ग्वालियर, दतिया इस तरह के जिले आते हैं। छिंदवाड़ा, बैतूल के भी कुछ पार्ट आते हैं यहाँ पर। भोपाल, सीहोर, होशंगाबाद, नरसिंहपुर जो है मध्य गेहूं प्रदेश में आते हैं, जबकि चावल गेहूं प्रदेश में पन्ना, सतना, कटनी, उमरिया आते हैं। संपूर्ण पूर्वी मध्य प्रदेश में रीवा, शहडोल आदि कुछ जिले आते हैं जिसमें केवल चावल की खेती प्रसिद्ध होती है। तो इस प्रकार से मध्य प्रदेश में कृषि प्रदेशों के रूप में भी विभाजन किया गया है। यहाँ पर ये फसलें प्रमुख रूप से उगाई जाती है या या फिर यहाँ का जो क्लाइमेट है वो इन फसलों के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो वर्गीकरण इस तरह से करना होता है।
तो हमने कुछ 6 मार्कर क्वेश्चन डिस्कस किए हैं जिसमें मैंने आपको कुछ बारीकियां बताई हैं, किस तरह के पॉइंट्स को लिखना चाहिए, उनका इंट्रोडक्शन कैसा होना चाहिए, कंक्लूजन कैसा होना चाहिए। इसी तरह के और भी 6 मार्कर क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कशन के लिए अन्य वीडियो लेक्चर आप देखते रहें, जिससे आपकी राइटिंग स्किल में सुधार होगा। Thank you very much.